Welcome to HSSC Adda. Monthly current affairs की सीरीज में आज हम पढ़ने वाले हैं हरियाणा Current Affairs जुलाई 2022 के क्वेश्चंस। जुलाई 2022 में हरियाणा के जितने current gk के क्वेश्चन बनेंगे उन्हें हम MCQ के तौर पर यहाँ पर पढ़ेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम में, चाहे आप CET का एग्ज़ाम दो या ग्राम सचिव पटवारी का कोई भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो, जहाँ पर हरियाणा जीके से क्वेश्चन आएगा वहाँ से haryana Current Affairs का क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो में हम उन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है, एनडीआरएफ का दूसरा रीजनल सेंटर हरियाणा में कहाँ पर बनाया जाएगा? एनडीआरएफ यानी कि national disaster response force, Hisar, Rohtak, Yamunanagar या फरीदाबाद। चार ऑप्शन हमारे सामने है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन, रोहतक में। ये कौन सा सेंटर बनेगा? ये दूसरा सेंटर बनेगा साथियों। इसका मतलब है इससे पहले एक सेंटर और बन चुका है और वो कहाँ पर है आपका? हिसार जिले के अंदर। तो हरियाणा में अब एनडीआरएफ के दो रीजनल सेंटर जो है वो बन जाएंगे। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कितने खिलाड़ियों को भीम पुरस्कार दिया गया है? तो हरियाणा सरकार ने भीम पुरस्कार की जो घोषणा की थी वो पिछले महीने की थी और इस महीने जो है वो पुरस्कार वितरित कर दिए गए हैं। तो कितने खिलाड़ियों को दिया गया है? 45, 49, 52 या फिर 58। तो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, 52 खिलाड़ियों को भीम पुरस्कार इस साल दिया गया है और ये पिछले कई सालों के लिए भी दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हो 33 पुरुष और 19 महिला खिलाड़ी हैं जिनको भीम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब आता है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3। हरियाणा कांग्रेस के नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला को किस राज्यसभा से राज्यसभा सांसद चुना गया है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश या फिर दिल्ली। तो हरियाणा कांग्रेस के जो नेता हैं वो हैं रणदीप सिंह सुरजेवाला और इनको राज्यसभा सांसद चुना गया है। अब किस जो अगर हम बात करें किस राज्य से इनको राज्यसभा की सांसद सदस्यता जो है वो दी गई है, तो ये राजस्थान राज्य से मिली है, यानी कि बी ऑप्शन हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत किस गांव को बेस्ट विलेज का अवार्ड दिया गया है? ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और इसके चार ऑप्शन हमारे सामने हैं, उपलाना, गोरड, करहंस या फिर सिराना। तो साथियों अगर मैं बात करूं उपलाना गांव की, तो इसको जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत बेस्ट विलेज का अवार्ड दिया गया है। साथ ही गोरड गांव को भी यह अवार्ड दिया गया है। तो इन दोनों गांवों को दिया गया है। अब इन गांवों के बारे में थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं।
जो उपलाना गांव है ये आपका करनाल जिले में पड़ेगा और इसका जो लिंग अनुपात है वो है एक हज़ार तीन सौ तिहत्तर। जबकि अगर गोरड गांव की बात की जाए तो सोनीपत जिले का गांव है और लिंग अनुपात जो है इसका चौदह सौ सत्तर और इसके अकॉर्डिंग ही इनको बेस्ट विलेज का अवार्ड दिया गया है। अब आता है क्वेश्चन नंबर पाँच, किस जिले में इंडो ब्राजील उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की जाएगी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे साथियों। करनाल, गुरुग्राम, कुरुक्षेत्र या फिर हिसार। अगर बात की जाए करनाल की तो करनाल के घरोंडा में इंडो इजराइल उत्कृष्टता केंद्र है, लेकिन यह है इंडो ब्राजील उत्कृष्टता केंद्र और ये आपका बनाया जाएगा डी ऑप्शन हिसार जिले के अंदर। तो हिसार में इसकी स्थापना की जाएगी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस जिले में साइंस सिटी की स्थापना की जाएगी? हिसार, अंबाला, गुरुग्राम या फिर उपरोक्त सभी। तो साइंस सिटी की जब बात आती है तो सबसे पहले हमारा जो ध्यान जाता है वो जाता है अंबाला के ऊपर, क्योंकि साइंस सिटी अपरेटस सिटी भी अंबाला को बोला जाता है। लेकिन जो साइंस सिटी की स्थापना की जाएगी वो की जाएगी गुरुग्राम जिले के अंदर, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं साथियों। साथियों यदि आप एचएसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एचएसएससी 2015 से 2021 प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की 12 घंटे की मैराथन क्लास है जो यूट्यूब पर अवेलेबल है। HSSC adda यूट्यूब चैनल पर, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही आपको एचएसएससी की एक प्रीवियस ईयर मैथ्स की Pdf देखने को मिलेगी, जिसमें 2015 से दिसंबर 2021 तक के सारे मैथ के क्वेश्चंस को कवर किया गया है। कुल मिलाकर साढ़े सात सौ प्लस क्वेश्चंस आपको उसमें मिल जाएंगे और साथ ही उनके सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएंगे। उसकी कॉस्ट तीस रुपये है। बहुत ज़बरदस्त कंटेंट के साथ ये Pdf लॉन्च की गई है। इस Pdf को पढ़ने के बाद आपका सारा प्रीवियस ईयर का जो कंटेंट है वो कंप्लीट हो जाएगा और 90% क्वेश्चंस जो मैथ के हैं वो आपके इस Pdf से एग्जाम में कवर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सात पढ़ेंगे। हरियाणा सरकार ने पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कर किसे अध्यक्ष बनाया है? दर्शन सिंह, श्यामलाल जांगड़ा, गुरनाम सिंह या फिर उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, दर्शन सिंह। तो हरियाणा सरकार ने हाल ही में पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन भी किया है और उसकी जो अध्यक्षता दी है वो किसको दी है? दर्शन सिंह को दी है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके आगामी एग्जाम में रहेगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर आठ, पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के तहत हरियाणा में इस बार कौन से नंबर के चुनाव होंगे? तो हरियाणा में पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे को लागू किया गया था और कौन से नंबर के जो चुनाव हैं वो होने वाले हैं? पांचवें, छठे, चौथे या फिर आठवें। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा साथी वो होगा बी ऑप्शन, छठे चुनाव जो हैं हरियाणा में इस बार होंगे, पंचायत चुनाव की बात कर रहा है।
तो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ पढ़ेंगे। राज्य स्तरीय तिहत्तरवें वन महोत्सव को किस जिले में मनाया गया? गुरुग्राम, पंचकुला, कुरुक्षेत्र या फिर यमुनानगर। तो इस बार तिहत्तरवां वन महोत्सव जो है हरियाणा में इसका आयोजन किया गया और यह हमारा सी ऑप्शन कुरुक्षेत्र जिले के अंदर स्योनसर जंगल में, स्योनसर गांव जिसको कह सकते हैं, या फिर सरस्वती वन्य जीव अभ्यारण्य है जहां पर इसको मनाया गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर दस के बारे में पढ़ेंगे साथियों। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में हरियाणा से कितने खिलाड़ी भाग लेंगे? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तैंतीस खिलाड़ी, उनतालीस, चालीस या फिर बावन। तो हरियाणा से कुल मिलाकर देखा जाए तो सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चालीस खिलाड़ी जो है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 जो बर्मिंघम में आयोजित किए जा रहे हैं उनमें भाग ले रहे हैं। अब आता है हमारा क्वेश्चन नंबर। यदि आप एचएसएससी की तैयारी कर रहे हो और कंप्यूटर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको चाहिए तो इसके ऊपर एक वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पर अवेलेबल है, HSSC adda यूट्यूब चैनल के ऊपर पाँच घंटे के आसपास वो वीडियो है, उसको ज़रूर देखें। उसमें लगभग 2020-21 तक के सारे क्वेश्चंस कवर किए गए हैं। इसके अलावा यदि आप HSSC Computer की 2015 से 2021 यानी कि दिसंबर 2021 के बाद अभी तक एचएसएससी ने कोई एग्जाम नहीं लिया है, वहाँ तक के सारे क्वेश्चन आपको इस Pdf में मिल जाएंगे। 900 प्लस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं कंप्यूटर के। इसकी कॉस्ट आपकी तीस रुपये रहेगी। उनासी अठासी दस चौदह बारह इस नंबर पर पेमेंट करके आप इसको Purchase कर सकते हैं और इसमें आपको प्रीवियस ईयर का कंप्यूटर का सारा कंटेंट जो वो मिल जाएगा और हर एक पेपर के क्वेश्चन आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह हमारे सामने है। इसमें क्या दिया हुआ साथियों, अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में किस हरियाणवी फिल्म को सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय फीचर फिल्म का पुरस्कार दिया गया है? चंद्रावल, लाडो, दादा लक्ष्मी या फिर धरती। तो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, दादा लक्ष्मी, जो लक्ष्मी चंद जी के ऊपर, जो हरियाणा के सूर्य कवि हैं, उनके जीवन के ऊपर इसको फिल्माया गया है और इसको सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय फिल्म फीचर फिल्म के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और यशपाल शर्मा ने इस फिल्म को बनाया है। क्वेश्चन नंबर बारह के बारे में पढ़ते हैं साथियों। हरियाणा के किस जिले में पहला लियोपार्ड सफारी पार्क बनाया जाएगा? लियोपार्ड सफारी पार्क यानी कि तेंदुआ सफारी पार्क बनाया जाएगा। फरीदाबाद, गुरुग्राम, पंचकुला या फिर यमुनानगर। तो राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, अरावली पहाड़ियों के क्षेत्र में इसको जो है बनाया जाने का फैसला किया गया है। अब प्यारे साथियों बढ़ते हैं आगे, अपने होमवर्क के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
तो साथियों, पिछले महीने की करंट अफेयर से हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री ने किस जिले में हरियाणा खेल अकादमी बनाने का प्रस्ताव दिया है? पंचकुला, गुरुग्राम, फरीदाबाद या फिर पानीपत। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, इनमें से आपको क्वेश्चन जो है आपका ये होमवर्क का है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। जिसका भी कमेंट में सही आंसर होगा उन सभी का नाम अगली वीडियो में अनाउंस किया जाएगा। तो साथियों, जुलाई महीने के करंट अफेयर की ये वीडियो हमारी कंप्लीट होती है। इसके अलावा यदि आप कंप्यूटर की और मैथ की प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की Pdf Purchase करना चाहते हो तो आपके सामने ये नंबर है, इस नंबर पर आप पेमेंट करके Pdf को परचेज कर सकते हो, जिसमें आपका प्रीवियस ईयर का सारा कंटेंट कवर हो जाएगा। इसके अलावा यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही HSSC adda Telegram को ज्वाइन करें। इस क्लास की और अन्य क्लासेज की फ्री Pdf वहां पर आपको मिलती है और उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आपका कोई डाउट है तो आप उनासी अठासी दस चौदह बारह इसी नंबर पर व्हाट्सएप करके अपना डाउट बता सकते हैं। और यदि आप मुझे Instagram पर फॉलो करना फॉलो करना चाहते हैं तो at the rate Pradeep Sehrawat maths के नाम से मुझे आप Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।